असलाम अलीकूम वीवर्ज आज मैं आपको बेसन वादी चिप्स बनानी सिखाऊंगी बहुत इजी रेसिपी है आप अपने बच्चों को घर में ही बना कर दें और इसके लिए हमें चाहिए आलू चाहिए आलू चाहिए रेड मिर्च चाहिए नमक चाहिए और बेसन चाहिए आलू दो लें और इनको छील लें और फिर एक दफ़ा दो कर इसको इस शेप में कटें बेसन वाली चिप्स के लिए हमने आलू शेप में काट लिए हैं अब हम वन टेबल स्पून इसमें बेसन एड़ करेंगे थोड़ी सी रेड चिली और थोड़ा सा ही नमक नमक और चिली जो है वो आप अपने मर्जी के मताबिक जो है वो चिप्स में एड़ कर सकते हैं ये बहुत ही खस्ता सी मज़े मज़े की क्रिस्पी सी बेसन की चिप्स वेनेगी बाहर की बज़ाए आप घर में अपने बच्चों को बना के दें वो ज्यादा इंजॉय करेंगे चिप्स को इसमें हम पानी नहीं डालेंगे इसको ऐसे ही हम मिक्स करेंगे ले जी हमारे जो है आलू उन पर बेसन लग चुका है बेसन मली चिप्स के लिए हमने ओयल जो है वो एक फ्राइपैन में डाल के उसको और गरम कर लिया है जब देल अच्छी तरह गरम हो जाए तो इसमें हम जो है वो चिप्स जो है उसके कतले आलू के जो डालेंगे और इनको फ्राइपन बोगत ही मज़े की यह बनती है आप इवनिंग में टी टाइम में इसको जो है वो बनाए और अपने बच्चों को भी खिलाए और खुद भी खाएं हमारे चैनल की तमाम वीडियो को लाइक करें और कोमेंट्स दें और पाक ट्यूब को शुसक्राइब करें और कोमेंट्स म क्या आपको मेरी रेसिपी जो है वो कैसी लग रही है अब हम इसको फ्राय अच्छे तरह कर लेंगे हमारी बेसान वाली चिप्स जो है वो रेडी हो चुकी है अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे बहुत ही क्रिस्पी सी बनी है और बहुत इजी रेसिपी है आप बेसान वाली चिप्स अपने घर में बनाएं और अपने बच्चों को खिलाएं और हमारी वीडियो को लाइक करें और हमारे चैरल को सुस्क्राइब करें और मज़े मज़े से ये चिप्स एंजॉय करें बेसन वाली चिप्स जो है वो हमारी रेडी हो चुकी है बहुत ही खस्ता सी बनी है आप इसको मज़े मज़े के साथ कैचिप के साथ इंजॉय करें और हमारी वीडियो को लाइक करें कुमेंट्स करें और हमारे चैनल पार्क ट्यूब को सिस्क्राइब करें मेरी रेसिपी पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक करें शुक्रिया झाल झाल